हेलो देसे से लेलकनम दूपणिशनल भाई तो आशी ख्रास में हाइड्रो कार्बन के बारे में हाइड्रो कार्बन जो टॉपिक है वह टैन्थ क्लास साइन्स का है चैट्र नमार 4 कारबन एंट सिंट कारबन jn हम सीख लेते हैं हाइड्रोकार्बन होते क्या है तो हाइड्रोकार्बन एक्ष्णि में जो हम बोलते हैं तो हम बात कर रहे हैं यहां पर और गेनिक केमिस्ट्री की और इसके अंदर कार्बन और हाइड्रोजन इन्वाल्व होते हैं ठीके तो देखते हैं जो होते हैं है 파께 में तो हम कूल सारुख हाइज यानी कि शंत्रप्त हाइज कार्बन क्या होता है संत्रप्त हाइज अंसेचुरेटिड हाइड्रोकार्बन यानि कि एस अंत्रप्त हाइड्रोकार्बन सेचुरेटिड और अंसेचुरेटिड हाइड्रोकार्बन तो हम यहाँ पर बात करते हैं कि भई यह सेचुरेटिड हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं और unsaturated hydrocarbon क्या होते हैं देखते हैं तो सबसे पहला point हम बोल सकते हैं कि ऐसे hydrocarbon जुन में single bond बना हुआ हो क्या present हो single bond और यह single bond होगा यह carbon और carbon के बीच में होगा carbon और carbon के बीच में जो single bond बना हुआ हो उसका हम क्या बोलते है saturated hydrocarbon लेकिन अगर जो कार्वाल और कार्वाबन के बीच में डबल या टिरिपल बॉंट हो च्रिपल बॉंट तो वो कहलाता है अंसेचुरेटेड हैडरो कार्वाबन और ये ऐसा हो सकता है 4 बॉंट बनाता है इसलिए तो saturated में single bond बनेगा carbon और carbon के बीच में और unsaturated में double भी हो सकता है वो triple भी हो सकता है ठीक है single bond यानिकी एक अलाबंद double bond यानिकी दुयाबंद triple bond यानिकी त्रियाबंद तो यह हो सकता है अगर जो हम बात करते हैं कि इनका formula क्या होता है कैसे यह एक formula के basis पर काम करते हैं तो इनका formula है वो होता है cn h2n plus 2 अब यह formula कहता क्या है अभी बात कर लेते हैं unsaturated जो हैं वो दो type के हैं एक तो वो जिनका formula होता है cn h2n एक वो जिनका formula है cn h2n minus 2 तो अब हम समझते हैं यहाँ पे इन formula को के formula actually में होते क्या है क्या कहना क्या चाहते हैं सबसे पहले तो आप जालने n a यहाँ पर number of carbon क्या है number of carbon अगर जो हमारे पास जियान देना carbon जितने भी है carbon जितने भी है इस वाले case में तो आप क्या करें उसका double कर दें और उसमें 2 जोड़ दें तो hydrogen लगाने होते हैं क्या लगाने होते हैं hydrogen क्या दुबारा समझेंगे जितने carbon हमारे पास है उस carbon का double करो और 2 plus कर दो उतने ही hydrogen हमें add करने होते हैं for example के लिए suppose करो कि हमने लिखा c2 तो hydrogen कितने आएंगे तो 2 का double करो पहले आप तो 2 का double हो जाएगा 4 और फिर उसमें 2 add कर दो तो 6 c2 h6 क्या हो जाएगा c2 h6 अगर जो हमने लिए carbon 3 कितना लिए carbon 3 तो hydrogen कितने आएंगे तो 3 का double करो आप 6 और फिर उसमें 2 add करो 8 कितना आएगा 8 बास समझ में आ गई जितने carbon है उसके दुगने से दो जादा हमें hydrogen लगाने होते हैं अगर जो हम बात करते हैं किसकी saturated hydro carbon की ठीक कार्बन और hydrogen का concept लेकिन अगर जो हम बात करते हैं cn h2n unsaturated में तो यह क्या है actually में जैसे कि हमने यहाँ पर देखा यह formula cn h2n plus 2 है इस formula को हम बोलते हैं यह alkane है क्या है यह alkane तो लास्ट में क्या रहा है इन उसी तरह से यह होता है alkane इन आ रहा है last में और यह होता है alkane तो लास्ट में आ रहा है आइन तो hydrogen उसके डवल आएंगे आपके आएंगे उसके hydrogen डवल होंगे कोई दो जदा नहीं करना है ना कम कर रहा है और यह कहता है कि जितने हमारे पास carbon है उसके दूगूने से दो कम hydrogen लेंगे हम क्या लेंगे दूगने से दो कम फॉर एक्सामपल अगर जो हम यहां बोलते हमारे में चार है कितने कारबन चार अभी नेमिंग हम इसकी सीखेंगे अभी बस कॉंसेट सिखारों में एलकीन कैसे बनाना है है तो आप चाहते हैं और तो जोड़ रहे थे लेकिन अगर बात करें था पहले उसका 4 का डबल करो चार का डबल कितना होगा आठ यानिकी फोल्डूसा एट अब उसमें से दो माइनस करो यानिकी सिक्स तो एच सिक्स तो यह कॉंसेट कहता है कि भाईया हमें हाइडोजन कितने लगाने अबर जो कितना कारवन हमारे इंक कर राएं यां काई क्या रही आ याया कि किया रहाएं या ऐलकाइन की कर रहा हैं कि किसकी히 तो क सिंबल सी बात हैं है एक याद कर लें जतने कारवन हैं उसका डवल हाइडोजन आता है अलक्समें गया होता है अलक्सरी जोटjakॉल से दो हटा दो इसके पीछे आएगा इं और इसके पीछे आएगा आइन क्या आएगा आम अगाiron ऑर अगर जो हम बात करते हैं कि ठीक के इंग्सामपल हमने लिए यहां जितने भी inv quieren होते हैं वह सब्सिट्ऊंचराइशन ऐगें civil देज़ान क्या होताएं क्या होता ना खुद बैठ जाना लाइक डिस्प्लेश्मेंट रियक्शन ऑके बट अगर से हम बात करते हैं अन्सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन की तो इसमें होता क्या है इसके अंदर हम कहते हैं कि डवल बॉंड वाले हैं भाई साब यह किते हैं डवल बॉंड वाले तो एक बॉं संकलन अभी क्लिए संग्रों अबीक्रिया नेक्स प्वैंट हम बात करें अगर किसी भी हाइडु कार्व कОर्ण को बर्न करते हैं बर्न करते हैं जलाते हैं तो उसमें जलने पर हमें यहां पर ब्लू कॉलर की क्लेमrule प्लेम मिलें। नेले कलर की जुआला हमें मिलती है जब इसको जलाया जाता है बर्न किया जाता है और यहाँ पर कोई पॉलिशन बहुत सब्सक्राइब लीस्ट पॉलिशन होता है बहुत कम पॉलिशन होगा गड़ अगर में किछी अंसाचरेटिड़ हाईडरोकार्बन को चलाते हैं किछी अंसाचरेटिड़ हाईडरोकार्बन को अगर करते हैं जो आला निकालते हैं इसमें लाल या पीले कलर की और यह बहुत ज़्यादा पॉलिशन कोस्ट करते हैं पॉलिशन ऐसा क्यों ऐसा इसलिए क्योंकि यह कंप्लीटली बरन नहीं होते कि आपको बात समझ में आ गई तो अब हम बात करने वाले हैं कि भीया नॉमन क्लेचर कार्बन कंपाउंड के बारे में हम इतना सारा नाम उनके कैसे रखें इतने सारे कार्बन होते हैं तो उसके नाम रखने के लिए आप कुछ चीशें याद रखेंगे ध्यान देते हैं जरा तो सबसे पहले तो हम सीख लेते हैं भीया कार्बन के नाम क्या होते हैं तो हम यहाँ पहुं लिए नंबर ऑफ कार्बन नंबर ऑफ कार्बन और यहां इसका नाम ठीक है को दिक्कत तो नहीं है आओ एक टेवल बनने है चोटी सी हमारे पास अगरच्छा हमारे पास कारवन एक है तो उसका नाम होगा मैथ कारवन दो है तो नाम होगा एथ कारवन तीन है तो नाम होगा प्रॉप कारवन चार है तो नाम होगा ब्यूट कारवन पांच है तो नाम होगा पेंट Carbone 6 हैं तो नाम होगा Hex और Carbone 7 हैं तो नाम होगा Hept ओके ये नाम होते हैं एक कारवन वाले को हम बोलते हैं Met दो कारवन वाले को बोलते हैं It या E.T तीन को बोलते हैं Prop चार को बोलते हैं But पांच को Pen च्हे को Hex 7 को Hept कहा जाता है तो इनसे क्या conclusion निकलता है भईया आप हम सीखने वाले कार्वन का नाम कि हम नाम कैसे रखें मालो कि हमसे बोला गया कि आपको लिखना है methane क्या लिखना है methane चिकें methane तो simple सी बात है methane एन आ रहा है इसमें क्या रहा है एन अब ध्यान देना जड़ा तो meth meth का तो मतलब हो गया carbon 1 कितना carbon हो गया एक अब एन हमें क्या बताता है एन यानी की alkane से related है थैन यानी की alkane और alkane का formula क्या था cn h2naps2 यानी कि जितने carbon है उसके दढ़वने से dragged फउधना से दो ज्यादा फ़पकर दो एक का दढ़वना दो rifainer 2भी इतेन तो एथ का मतलब कारबन दो तो हैड्रोजन कितने आएंगे दो का डबल करो चार और दो छे मालो आपको लिखना है प्रॉपेन प्रॉप का मतलब होता है तीन कारबन तीन का डबल छे और दो आठ अपलो आपको लिखना है यंदि चार करबन चार कर डबल आठ और दो दस आपको लिखना है प्रेकस का डबल दस और 12 तोём Кवंग सुद्धाशन, हेकशेन कह लिखना है हेकजेन तो सीसिक्स एच फोटीन आपको लिखना है है What I hope तो कारbन साथ-साथकड डक्वल 14 और 2 करो है । डो 16 ठीकर इस तरी मिमारे पास सिक्वेब्स आ जाती हैье और यह किस की सिक्वेब्स आ गई है पूरीinent किया गए है सातकार बन तक इसी को हम बोलते हैं हôm अब हूमोलोग्रीय जो है इसकी कुछ प्रोपर्टी होती है क्या होती है क्प्रोपर्टी नवी कुछ विषेस्था होती है उस विशेष्टा में हम बात कर लेते हैं सबसे पहली विशेष्टा क्या है जब भी आप किसी एक हाइड्रोकार्बन से दूसरे हाइड्रोकार्बन पर जाते हैं Second property की बात करें, carbon का जो mass होता है, वो 12 होता है, hydrogen का mass होता है 2, यानि की mass increasement कितना होता है, 14 unit का mass increase हो जाता है, जब भी हम किसी एक hydrocarbon से दूसरे hydrocarbon पर move करते हैं, I think ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी, अब अगर हम बात करें की structure की, किसकी बात करें की, structure की, तो कोई भी अगर जो hydrocarbon है, structure यानि की संवच ना, तो या तो वो linear structure दिखाएगा, ठीक है, वो branch भी दिखा सकता है, लेकिन branch बनने के लिए न, at least 4 carbon चाहिए, 4 carbon नेसेसरी है, 4 carbon होने चाहिए, तीसरा हम बोल सकते हैं, वो cyclic दिखाता है, cyclic structure ठीक है, यह structure हमें mention करनी है, अपने syllabus में, हाला की, और भी structure है, जो की present है, बट हम बात करेंगे, उनको higher classes में, अभी हम इन पर ही रहते हैं, तो अगर जो हम बात करें linear structure की, for example, अगर जो हमने example में ले लिया है, butane, क्या ले लिया है, butane, तो butane को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, आओ देखते हैं, butane, तो ब्यूट यानि की carbon 4, एन आ रहा है, तो hydrogen 10, तो हम लिख सकते हैं, चार carbon बना देंगे आप, बना दिया आपने चार carbon, आपको पता है, हर एक carbon carbon चार bond बनाता है, इस carbon का एक bond तो है, दो, तीन, चार होगा है, इस carbon के एक bond यह रहा है, एक यह रहा है, चार होगा है, एक यह रहा है, चार होगा है, हर एक carbon के चार bond हो चुके हैं, क्या हो चुके हैं, चार bond, अब आप यहां पे थोड़ा सा गौर फर्माईएगा, कि इन पर आएगा क्या इन पर सब पर हाइडोजन एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस क्या दस हाइडोजन आ गए यानि कि ये पूरा हो चुका है लेकिन अगर जो हम बात करते हैं कि इसकी ब्रांच स्ट्रक्चर कैसे बनेगी अब ब्रांच में क्या होता है, बना तो देते हैं, हाला कि फॉर्मला सेम रहेगा फॉर्मले पर ध्यान देंगे ज़रा, इसका जो फॉर्मला है वो इतना है तो हमें काम करते हैं, इसको थोड़ा ऐसे बना देते हैं, ठीक है कार्बन चार होए है ठीक है और हाइडरोजन देखें जरा हाइडरोजन भी चाल लाएदे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस तो आप देख सकते हैं इसमें इनका दोनों का जो है इसका भी फार्मला सी 4H10 है और इसका भी फार्मला सी 4H10 है लेकिन दोनों की ना structure चेंज हो गई है क्या चेंज हो गई है structure इसलिए ऐसे compounds जिनका molecular formula तो same हो जिनका molecular formula same हो लेकिन structure अलग अलग हो ऐसे compound isomers कहलाते है क्या कहलाते है isomers जिनका formula same है लेकिन structure अलग अलग है अब इनके structure अलग होने की वज़ा से actually में होता क्या यह branch है हमें पता है इसका branch है इसका नाम बदल जाता है इसका नाम बदल जाता है क्योंकि IUPAC International Union of Pure and Applied Chemistry जो है उसका organic department कहता है कि आप जब नाम रखेंगे carbon compounds का तो सबसे पहले एक long chain को select करेंगे तो हम देखते हैं long chain कहा बन रही है एक दो तीन carbon एक दो तीन carbon कहीं से भी देख लो तीन ही बन रही है क्या बन रही है तीन तो अब आप नाम दे देंगे तो carbon एक carbon दो carbon और तीन carbon तो हमारी जो सबसे लंबी chain है उसमें तीन carbon आ रहे हैं क्या रहे हैं उसमें तीन carbon अब यह ज क्या हो गया यह प्रॉपेन ठीक है यह हो गया प्रॉपेन लेकिन हमने देखा यार दूसरे कारवन पर यह CS3 भी तो एड़ है CS3 का मतलब होता है methyl क्या मतलब होता है methyl दियान रखना ये बाद में भी आने वाला है तो हम इसको बोलेंगे कि इसको भी denote करना पड़ेगा पर ना तो ये गलत हो जाएगा तो हम बोलेंगे इसको two methyl propane क्या बोलेंगे two methyl propane क्योंकि दूसरे कारवन पर एक methyl group लगा हुआ है और टोटल हमारे पास कितने कारवन है लंबी चेन में तीन इसलिए इसका नाम क्या हो जाएगा two methyl propane क्या बात समझ में आगए तो ये branch structure है तो इसमें भी पाए जाते है बात करते हैं cyclic में जब हम किसी cyclic structure की बात करते हैं किसकी बात करते हैं cyclic की तो ध्यान लखना जो भी इनका general rule होता है उसमें minus two hydrogen होते हैं कितने hydrogen कम हो जाते हैं दो hydrogen कम हो जाते हैं अब दो hydrogen कम किस तरीके से होते हैं आप देखते हैं इसको note करते रहें और मेरे वीडियो पर comment शरूर करें share करें, subscribe करें तो अब हम देख लेते हैं cyclic structure की बात कर लेते हैं तो मैं यहां पर example के थूरू समझाओंगा इने भी देखो एक होता है हमारे पास hexane क्या होता है hexane इससे पता चल रहा है कि भी यह linear बिल्कुल भी नहीं है और एक होता है cyclohexane sorry यह linear है cyclic नहीं है यह होता है cyclohexane क्या होता है cyclohexane तो अब एक linear है और एक cyclic है एक structure एक हमने लिया है linear और एक लिए cyclic कैसे पता चला कि cyclic है तो देखो नाम कहा है इसका cyclo यान कि cycle cycle का मतलब होता है कोई भी end जो यहां पर visible नहीं होंगे वह एक close structure होगा तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं formula की आपने देखा कि hexane आ रहा है क्या रहा है hexane यानि की carbon तो 6 होंगे और hydrogen दूने से 2 जादा 14 हो जाएंगे किते हो जाएंगे 14 लेकिन cyclic के case में क्या होता है दो hydrogen कम क्यों हुए cyclic के case में तो आँ देखते हैं इसका post matum कर लेते हैं हम तो hexane का structure हम यहां पर draw करने वाले हैं तो hexane जो है वह actually में कैसा होता है छे कारवन बना लेते हैं हम लंबे लंबे से तो यहां पर छे कारवन है 123456 हर एक के चार वांड होने चाहिए हर एक पर hydrogen लादो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तहरा चौदा I think यह वाला structure satisfy हो गया है अब आप क्या कहरें भी है इसको cycle में convert करो cycle बनाना है एंड्स नजर नहीं आने चाहिए अब यह एंड्स नजर नहीं आने चाहिए आप इसको ऐसे पास में ला रहे हो जब आप इसको ऐसे घुमाओंगे structure को तो यह कारवन इस कारवन से होगा और यह तो यहां पर hydrogen यहां प कि आप इसको ऐसे घुमाओंगर के लाओ गए ठीक है जियान देना इस कारवन के पास तीन hydrogen है एक दो तीन यह कहता है यार मेरे पास भी तीन hydrogen है कह रहे हैं कि यार हमें cycle structure बनाना है तो कहता है cycle कब बनेगी जब हम दोनों आपस में bond बनाएंगे और यह दोनों bond कब बना सकत है जब एक hydrogen यहाँ से निकले और एक hydrogen यहाँ से दो hydrogen कम हो गए इसके निकलने से यह bond बन जाता है जिस तरीके दर cycle structure complete होता है अब इस structure को हम real में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं इसको आओ देखते हैं कार्बन 6 होगा है कितने कार्बन होगा है six cyclic structure लेकिन आपको पता है हर एक कार्बन के पास double bond होता है सुरी चार बॉंड होते हैं तो दो बॉंड तो हैं इनके पास यह लोग दो और हो है तो और एक दो तीन चार पांट चेर साथ आठ नो दस ग्यारा बारा ठीक हैं तो यह bond बन चुके हैं और इसका नाम क्या होबाद साइक्लो हेक्सें तो यहां दो hydrogen कम क्यों हो रहे हैं आप बचला क्योंकि जो लास्ट वाले दो कारवन जब आपस में चुड़ते हैं तो वहां से hydrogen का निकलना जरूरी था है इसलिए दो hydrogen वहां से निकल जाते हैं और यह बन जाता है साइक्लो हेक्सें आप कोई ज़रूरी नहीं है भी आप इसको इस सरीके से डिनोट करें आप इसक वहां पर hydrogen आ जाएंगे उसकी वैलेंसी को सटिस्फाइ करने के लिए बास समझ में आ गई तो यह हो जाता है हमारा साइक्लो हेक्सें अब मालों कि हमें बनाना है साइक्लो पैंटेन क्या बनाना है साइक्लो पैंटेन आप में देखा भया पैंट कारवन आ गए 5 एन दुब तो यहां पर अट है क्या होगा साइक्लो पैंटेन क्या बास समझ में आ रही है अब कभी-कभी क्या होता है कि इन में भी ना बीच में डवालब्ट आ जाता है कि लोग इक्स Всемय करना दिया सइक्ड़मटेन अब एक्ग्या करता है कए कि आप इसका नाम मताई है हमें तो पता था यह साइकलो पेंटेन लेकिर उसने यहां पर डवल बॉंड देदिया तो डवल में इना जाता है कि आंदाए इन तो यह जाएगा साइक्डो पेंटीन एधिती है क्वेड लेक्वार एकॉट एक्जाम्बले लिधा मालो कि यह है और बोला गया इसका नाम के हैं अब बच्चे के सुष्थ है यार यह स्कुएर है वर्ग है कोई बोले रेक्टेंगल है कि लेकिन यह हम तो और गैनिक चैमिस्ट्य को बात कर रहे हैं ना हाँ तो इसका नाम क्या हुआ हम देखें कि कौने कितने हैं एक कौना दो कौने तीन चार चार कोने यारे की चार कार्मन चार कर वाला ब्यूटेन क्या होता यह तो यह ब्यूटेन है अब भी गलत है ब्यूटेन ही नहीं क्यों कि साइक्ली कि स्ट्च साइक्लो ब्यूटेन क्या है साइक्लो ब्यूटेन क्या बास समझे में आ गए आपको क्या है साइक्लो ब्यूट इसका नाम क्या हुगा कितने कौन है एक दो ती प्रोपेन साइकलो प्रोपेन क्या बने लगा सैगलो प्रोपेन किसी ने एक और v distant खेश है ठीक है मैं साइकलो प्रोपेन हो गया कह रहा है है तो चीलिंगे प्रोपायine हो गया क्या हो गया यह साइकलो प्रोपाइन ठीक है तो यह स्ट्रक्चर होती है और हमारे सेलेवस में साइकलिंग की दो स्ट्रक्चर मेंशन की गई है एक है साइकलो हैं जो मैं आपको बता चुका हूं और दूसरा है बैंजीन दूसरा क्या है बेंजीन तो बेंजीन का हम कॉंसेट समझते हैं जरा बेंजीन का क्या फॉर्मला होता है बेंजीन बेंजीन का फॉर्मला होता है C6 और H6 अब इसे स्ट्रक्चर को कैसे बनाए तो काफी सारे सैंटिस परिशान थे यार ये बेंजीन की जो इस्ट्रक्चर है वो बनेगी तो बनेगी कैसे तो और ने क्या कहा कि भाई ये 6 कारबन हैं एक दो तीन चार पांच छे ये 6 कारबन है चलो छे कारबन तो बनगे साइकलिक में लेकिन यार हाइडोजन हम 6 कैसे लगाएं एक दो तीन चार पांच छे हाइडोजन भी लग दे लेकिन हमें क्या पता है हमें पता है कि हर एक कार्बन के चार बॉंड होते हैं तो आप ध्यान से देखें इसे स्ट्रक्चर को क्या यहां चार बॉंड दिखाई दे रहे हैं इस कार्बन के देखो एक दो तीन इसके देखो एक दो तीन हर एक कार्बन के तीन बॉंड है लेकिन होने चाहिए चार तो यह कैसे डिसाइड गया कि चार बनेगा तुन्हें कहां कि एक एक छोड़ के डवल बॉंड कर दिया जाए क्या कर दिया जाए एक एक छोड़ के डवल बॉन्ट अब ये एक छोड़ के डवल बॉन्ट वाला कॉंसेट आया कहां से तो एक साथ कितरा स्टक्चर है साम जब बीच में गोल गोल घूमता है ठीक है तो एक छोड़ के अब कोई नहीं है कि यहां पर यहां नहीं हो सकता है यह एक्चुलि में अपने बॉन्ट को रहा यहां तो यह वाला यहां तो इस तरीके से बिधी किया जाता है तो आज हम इतना ही पढ़ते हैं और हमारे नेक्स विडियो में इसके आगे की बात की जाएगी तब तक के लिए मेरे चैनल को शेयर करें सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट करना बिल्belsु भी न कि